अबोसे बड़ी चीज आती है स॥ी बगत सिंग्ग। जीसको मैने पढ़े और जीसको पढ़े के मैंने बहुत कुछ शी किया है। जिसकी कमर का साइज 27, जिसकी छाती का साइज 32, जिसके पैर में जुता आता था साथ से आठ नंबर गाड़ा। आप लोग सोते हो बगत्चिंग कोई भीम था पाकत वर था, ऐसा नहीं है, अंदाजा लगाना वो कैसा हो। जिस वक्त उसकी फासी का टाइम था, उस वक्त उसका वजन था 62 किलो, और जिस वक्त वो जेल के अंदर गया, उस वक्त उसका वजन था 57 किलो. अब गोर करने की बात सुना बगत सिंग कोर था बगत सिंग की क्या विचार दा रहा थी जिनकी लासों का बदला आज तक नहीं लिया गया आज तक उनको सहीत का दर्चान ही मिला आज तक उनका कहीं चिकर नहीं होता आज तक कोई भी पार थी उनके विचारों पे नहीं चल प कोई भी सरकार आए, आप लोगों को हिंदू-मूसलमान, चातिवाद में बाट के भरातनी रहें कि आप लोगों का फायदा उताती रहें। बहरत भीश में नंबर पर था गाएं का मीट के चड़ में जिसको भीट कहते हैं आज भारत की इसरे नंबर पर है या रक्षा करी जितनी गाएं पहले कचती थी उसे तीन गुना बड़ी पुझा आज लिंपी नाम की जब बिमारी आती है हमारे देश का अपर दान मंतरी हमारे देश का राजा भार से चीतते में आता है मैं पूह रहाचाँ झाहां अपने बाब की साथी बेने के जाए गउनी को क्या का मैंगे अनके पास इस बाद का कोई सुँआब है क्या काम आएंगे यही के लिए भी हर जन है हर जन है बस उनको एक ही काम है इस लोगों को आप उसमें लड़ा दो बिना दो हिंदू-मुस्लिम करा दो उसको उसका दुस्मन बढ़ा दो और तुम राज करते रो जो काम अंग्रेज करते थे आप लोगों को लड़ा के वही काम हम आज कौन साजाद है